नमस्कार, आप देख रहे हैं punjab kesari.com। मैं हूं आपके साथ अनुज यादव। एक तरफ बीजेपी खुद को मजबूत करने के लिए विपक्षी पार्टियों के साथ गठबंधन कर रही है, तो दूसरी तरफ अब समाजवादी पार्टी चुनाव को ध्यान में रखते हुए अपना कुनबा बड़ा करने की तैयारी कर रही है। हालांकि अभी विपक्षी दलों की बैठक के बाद ही आगे की रणनीति तय की जाएगी, लेकिन बीते कुछ दिनों के घटनाक्रम के बाद से ही ये चर्चा एक बार फिर से तेज हो गई है कि राज्य में बीजेपी के खिलाफ विपक्षी कुनबा और बड़ा हो सकता है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि sanjay singh सपा के साथ यूपी में गठबंधन कर सकते हैं। बता दें, sanjay singh को राज्यसभा से पूरे मानसून सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया, जिसके बाद आम आदमी पार्टी के सांसद sanjay singh से संसद भवन बीजेपी के विरोधी दलों यानी इंडिया गठबंधन के तमाम नेताओं ने sanjay singh को समर्थन दिया और उनसे मुलाकात की। इसी बीच गुरुवार को सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने sanjay singh से संसद भवन परिसर में मुलाकात की थी। मुलाकात के दौरान उनके साथ पत्नी डिंपल यादव और पार्टी सांसद एस टी हसन भी मौजूद थे। इसके बाद अपना दल की नेता और सपा की विधायक पल्लवी पटेल ने भी दिल्ली में sanjay singh से मुलाकात की। पल्लवी पटेल ने इस मुलाकात की तस्वीर अपने सोशल मीडिया अकाउंट से शेयर की। उन्होंने तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, भारतीय संसद के क्रांतिकारी सांसद sanjay singh से आज दिल्ली में भेंट हुई। sanjay singh यूपी में आम आदमी पार्टी के प्रभारी हैं। इस मुलाकात के बाद से संकेत मिल रहे हैं कि सपा अपना कुनबा बढ़ा सकती है। आपको बता दें, सपा गठबंधन में अपना दल कमेरावादी और आरएलडी है, जबकि भीम आर्मी का भी गठबंधन को समर्थन है। लेकिन विपक्षी दलों यानी इंडिया की हो रही बैठकों के बाद माना जा रहा है कि राज्य में सपा गठबंधन भी इसका हिस्सा हो सकता है। हालांकि अभी आने वाली कुछ दिनों में इसको लेकर स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। बता दें कि कुछ महीने पहले ही अखिलेश यादव ने कहा था कि पार्टी अब लोकसभा चुनाव से पहले किसी और दल के साथ गठबंधन नहीं करेगी। लेकिन अब देखने वाली बात होगी कि 24 की लड़ाई के लिए सपा का क्या स्टैंड रहता है। खबर यहीं तक थी। इसके साथ आप देखते रहिए punjabkesari.com।